चालीस साल के जर्नलिज्म में बहुत सारे मोदी से भी ज़्यादा तानाशाह नेता देख लिए हैं
कि बीजेपी छह उप मुख्यमंत्री बनाएगी। इस विषय पे क्या कहना है आपका?
कि क्या मध्य प्रदेश में छह मुख्यमंत्री होंगे। अब ये वो भारतीय जनता पार्टी है जो नरेंद्र मोदी और अमित शाह की भारतीय जनता पार्टी है।
दोस्तों नमस्कार, मैं Rammu Singh. आज हम भोपाल में अग्निबाण के संपादक, वरिष्ठ पत्रकार और सबकी खबर यूट्यूब चैनल के होलसेल मालिक कहें जो कहें, रविंद्र जैन जी के पास हैं। आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद रमू भाई, आपका भोपाल में बहुत स्वागत करता हूँ। बहुत पुराने हमारे आपके मित्र हैं,
छोटा भाई हूँ।
<laughs> बहुत स्वागत है।
एक खबर आपकी मैंने अपने चैनल पे चलाई थी। एक छोटी सी लाइन थी आपकी कि बीजेपी छह उप मुख्यमंत्री बनाएगी। इस विषय पे क्या कहना है आपका?
हाँ, दरअसल जब से भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसदों को और वरिष्ठ नेताओं को मध्य प्रदेश में उतारा है, तब से उन छह विधानसभा क्षेत्रों में, चाहे नरेंद्र सिंह जी का क्षेत्र हो, चाहे कैलाश विजयवर्गीय का क्षेत्र हो, फग्गन सिंह जी का हो, चाहे प्रहलाद पटेल जी का हो, शिवराज जी का क्षेत्र हो, गणेश सिंह जी का हो, ये तमाम सारे नेताओं के यहाँ ये नहीं कहा जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं, बल्कि ये प्रचार किया जा रहा है कि आप मध्य प्रदेश के भावी मुख्यमंत्री को चुनने जा रहे हैं। तो मैंने इसी संदर्भ में ये बात कही थी कि क्या मध्य प्रदेश में छह मुख्यमंत्री होंगे, क्योंकि हर जगह ये प्रचार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे हैं, चाहे दिमनी हो, इंदौर हो, बुदनी हो या सतना हो, मंडला हो। तो क्या भारतीय जनता पार्टी छह मुख्यमंत्री बनाने जा रही है क्या? यही मेरा सवाल था।
मुझे लग रहा है कि बीजेपी में ऊपर लेवल से सीनियरिटी खत्म की जा रही है। बड़े बड़े सीनियर दिग्गज नेताओं को जूनियर बनाया जा रहा। आप रविशंकर प्रसाद जी को देख लीजिए, क्या कमी थी उनको केंद्रीय मंत्री पद से हटा दिया गया। आप प्रकाश जावड़ेकर जी को देख लीजिए, आप राजीव प्रताप रूडी को देख लीजिए, अब्बास नकवी को देख लीजिए, इतने सारे केंद्रीय मंत्रियों को हटाया गया। सुमित्रा महाजन, उमा भारती जी, इसमें एक बहुत बड़ी लिस्ट है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ये वो भारतीय जनता पार्टी नहीं है जिसका 1980 में अटल बिहारी वाजपेयी ने स्थापना की थी। अब ये वो भारतीय जनता पार्टी है जो नरेंद्र मोदी और अमित शाह की भारतीय जनता पार्टी है। यहाँ नेता नहीं, यहाँ योग्यता नहीं, यहाँ यसमैन चलता है। जो यसमैन नहीं करेगा उसका वही हाल होगा जो आप कह रहे हैं। आप दिल्ली की बात कर रहे हैं, आप मध्य प्रदेश क्यों नहीं आते? मध्य प्रदेश में रघुनंदन शर्मा जी को देख लें, जिन्होंने पिछले 40-45 साल में इस भारतीय जनता पार्टी को अपने खून पसीने से सींचा है। आप आ, इनको देख लीजिए, भंवर सिंह जी को आखिर पार्टी छोड़नी पड़ी। आप मोगे जी को देख लीजिए, आप मेघराज जैन साहब को देख लीजिए, उमा भारती को देख लीजिए, डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार जी को देख लीजिए। एक लंबी श्रृंखला है। और मैं आपको बताऊं, ठीक है सेजवार जी वृद्ध हो गए होंगे, पर रघुनंदन शर्मा जी का आपको उपयोग करना था, क्या उनका दोष है, क्यों नहीं किया जा रहा है?
नहीं तो कैसे वृद्ध हो गए? इक्यासी साल वालों को तो टिकट दिया है अभी इन लोगों ने, बयासी साल वालों को टिकट दिया
बयासी साल वालों तक को दिया है, यस एटी टू वालों को आपने टिकट। मैं ये कह रहा हूं कि एक्चुअली भारतीय जनता पार्टी में अब कोई क्राइटेरिया नहीं है। एक बात तो तय कर लिया है कि यहाँ चलेगी तो मोदी शाह की चलेगी, और दूसरी बात ये तय कर लिया है कि आपको यस मैन चाहिए, जो दिन में तीन बार अपने ट्विटर से अपने केंद्रीय नेता यानी एक छत्र नरेंद्र मोदी जी की प्रशंसा नहीं करता है, उसको पहले फ़ोन आता है, समझाया जाता है कि आपको लाइन दी गई है, आप उनके ट्वीट को रीट्वीट करिए, तीन बार बोलिए कम से कम, और यदि ऐसा नहीं कर सकते हो तो फिर आप योग्य नहीं है पार्टी में।
कोई भी भाषण या कोई भी व्यक्तित्व, कोई भी आर्टिकल बिना मोदी की तारीफ के अब हो ही नहीं सकता।
ऐसा नहीं है, अभी भी पत्रकारिता जिंदा है।
पत्रकारिता की बात नहीं है, मैं बीजेपी नेताओं की बात कर रहा हूं।
नहीं नहीं, बीजेपी नेताओं की बात, उनके आर्टिकल से हमें क्या लेना देना, वो आर्टिकल रोज लिखे हैं, संग लिखे हैं, कोई देखिए मैं कहता हूँ हर व्यक्ति का, हमने इस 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 चालीस साल के जर्नलिज्म में बहुत सारे मोदी से भी ज़्यादा तानाशाह नेता देख लिए हैं, तो हर किसी का अपना एक समय चक्र है। ये मोदी जी का समय चक्र है, ये भी हम याद रखेंगे, ये भी इतिहास में दर्ज होगा। इनके भी अंदर कई अच्छाइयाँ हैं, कई बुराइयाँ हैं। इंदिरा जी का भी देखा, मोरारजी देसाई का भी देखा, अटल जी का भी देखा, तो ये समय है, ये सब रम्मू भाई चलता रहता है। और ये योग, ये मोदी और शाह जी का समय है, और ये भी देख रहे हैं अपन।
एमपी चुनाव पे अपन लौटें अगर, इसको किस दृष्टिकोण से देख रहे हैं?
देखिए मध्य प्रदेश का चुनाव इस बार अलग तरह का है। हमें यह उम्मीद थी कि इस चुनाव में बात होगी विकास की, बात होगी रोजगार की, बात होगी सड़क की, बिजली की। किया भी है बीजेपी ने, आप ये नहीं कह सकते कि बीजेपी ने नहीं किया। 18 साल में बीजेपी ने बहुत काम किया, हमारे यहाँ सड़कें बहुत अच्छी हुई हैं, कुछ कमियां भी रही हैं, लेकिन ये बात होने के बजाय बात हो रही है बीरू और कौन है, कौन जय है, कौन छैनू है, ये क्या है राजनीति, मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रहा है। ये वो करते हैं जिनके पास कहने के लिए कुछ नहीं हो। अरे शिवराज जी, आपके पास तो बहुत उपलब्धियां हैं, आइए उपलब्धियों के आधार पर चुनाव लड़िए, जनता आपके साथ खड़ी होगी। आपने लाडली बहनों के लिए इतना सब किया है, आपने बच्चियों को स्कूटी दी है, आपने सड़कें अच्छी की हैं, आपने बिजली का इतना बड़ा उत्पादन खड़ा कर दिया है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि हम केवल शिवराज जी की, हाँ ये बात सही है कि पिछले तीन साल शिवराज जी की मजबूरी की सरकार थी, क्योंकि कुछ ऐसे लोग आए थे जिनके कंधों पे आपने सरकार बनाई थी, तो उनके भ्रष्टाचार को आप रोक नहीं पा रहे थे, और उसके कारण से अपने लोग भी जो कुछ कर पा रहे थे उन्हें भी नहीं रोक पा रहे, तो कुछ मजबूरियाँ रही हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कि इस चुनाव में विकास कहीं खो गया है, उपलब्धियां कहीं खो गई हैं। अब ये स्थान ले लिया है कि सोले, ठाकुर, बीरू, ये क्या है चुनाव में?
मोदी जी ने कहा कि डबल इंजन, ट्रिपल इंजन की सरकार बनेगी, ज्यादा विकास होगा।
दस साल होने होने को जा रहे हैं मोदी सरकार को भी। आखिर उन लोगों को छोटे छोटे राज्यों के चुनाव में सड़कों पर उतरना पड़ रहा। रोड शो मैं उसको सड़कों पर उतरना ही कहता हूँ।
देखिए रमो भाई, ये बहुत बड़ी रिस्क है, मैं आपको बताऊँ।
जी।
रिस्क इसलिए है कि कोई व्यक्ति अपनी पूरी प्रतिष्ठा को दाव पे लगा के चुनाव लड़ता है। हमने ये देखा कि पहले Congress के नेता छोटे चुनाव में आते नहीं थे, वो कहते थे कि हम अपनी प्रतिष्ठा दाव पे क्यों लगाएँ। पर ये मैंने कहा नई तरह की बीजेपी है। मोदी जी अपनी सारी प्रतिष्ठा को एक छोटे विधानसभा के चुनाव में लगा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी रिस्क नहीं है क्या? आपने देखा कर्नाटक में जब बात हुई तो बहुत सारे लोग कहते रहे कि ये है वो है, लेकिन आखिर देश ने तो यही कहा कि वहाँ मोदी हारे हैं, वहाँ बजरंगबली का मुद्दा हारा है, यही कहा, वहाँ अमित शाह की रणनीति हारी है। लेकिन ये ऐसे नेता हैं, ना इन्हें आलोचना की चिंता रहती है, ना तारीफ का घमंड रहता है। इन्हें जो करना है वो ये करते हैं, ये किसी की सुनते नहीं है।
Congress एमपी में यह मान के चल रही है कि उनकी बहुत ज़्यादा संख्या में विजय हो रही है। शायद इस कारण कमलनाथ जी बहुत कम दौरे कर रहे हैं, हर निर्णय अपने बंगले से कर रहे हैं।
हाँ, स्वास्थ्य के कारण से बीच बीच में एक एक घंटे दो घंटे आराम करते हैं। देखिए, शिवराज सिंह चौहान जैसा मेहनती नेता मध्य प्रदेश में दूसरा नहीं है, कोई माने ना माने। यदि आप कमलनाथ की तुलना शिवराज जी से करेंगे तो ये अन्याय हो जाएगा, कमलनाथ जी की तुलना तो नहीं कर सकते। लेकिन आप दूसरी तरफ शिवराज जी दिग्विजय सिंह जी से तुलना करेंगे तो दिग्विजय सिंह जी उतने ही परिश्रमी हैं। आज भी दिग्विजय सिंह जी 16 किलोमीटर पैदल चलते हैं, वो शिवराज जी भी नहीं चल सकते हैं। कमलनाथ जी एक, एक डेढ़ साल बड़े हैं, डेढ़ साल बड़े हैं, कमलनाथ जी नहीं है, लेकिन, लेकिन दिग्विजय सिंह जी फिट है, दिग्विजय सिंह फिट है, इसमें कोई दो राय है।
कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह एक साल, एक बस, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है नहीं है। इसके बाद जी दिग्विजय सिंह बहुत एक्टिव है।
देखिए, शारीरिक रूप से दिग्विजय सिंह जी फिट हैं, मानसिक रूप से दिग्विजय सिंह जी फिट हैं, और कई चीज़ों में दिग्विजय सिंह जी इस समय कमलनाथ जी से कई चीज़ों में बहुत फिट हैं। और कार्यकर्ताओं को नाम से जानने के मामले में पूरे मध्य प्रदेश के किसी भी जिले में, किसी भी तहसील में कम से कम चार लोग ऐसे हैं जिन्हें दिग्विजय सिंह जी नाम से पुकारते हैं। जी।
अभी आउटलुक ने एक खबर छापी थी कि इस बार Congress में बहुत मतलब ज़्यादा टिकट को लेकर अंदर बहुत कुछ हुआ है, जिसमें कमलनाथ जी इस बात में सफल हुए कि 130 सीट उन्होंने अपने लोगों को दी है।
देखिए, एक्चुअली 230 में से 130 ले ली तो कोई बहुत ही बात नहीं है। कमलनाथ जी ने चूँकि यहाँ लंबे समय तक मेहनत की, रमू भाई आप ये देखिए, मैं आपको बड़ा क्लियर कह दूँ, और ये कहने में मुझे संकोच नहीं है, Congress कोई संगठन नहीं है। मैं आपको बड़ा क्लियर बताऊँ, Congress स्वार्थी लोगों का एक समूह है। मैं ये हमेशा बोलता हूँ इस बात को, मैं कोई उसमें देखिए एक संगठन जैसा, जैसे भारतीय जनता पार्टी में एक कैडर है, वहाँ कोई दिल्ली में बैठे हैं, यदि 10 साल पहले भी आपने कोई गलती की है तो उसका परिणाम आपको आज भी भुगतना पड़ेगा। Congress में ऐसा कुछ भी नहीं है। Congress में आपका नेता कितनी आपकी सिफारिश कर देता है, उस आधार पे आपको प्लस माइनस आप हो जाते हैं। यहाँ इस बार आपको बताऊँ, एक नया नेतृत्व पैदा हुआ है Congress में।
कमलनाथ जी ने कुछ नहीं किया। मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, कमलनाथ जी ने भरोसा किया अपने लोगों से। उन्होंने मालवा में खड़ा किया सज्जन सिंह वर्मा को, उन्हें महाकौशल में खड़ा किया अपने इसको तरुण भनोट को, और इन लोगों पे भरोसा किया। इन लोगों को आगे करके नाम लिए हैं और एक तरफा इनकी बात मानी गई है। सज्जन वर्मा और दिग्विजय सिंह में जो टकराव हुआ राजगढ़ की सीटों को लेकर, बिंद को छोड़ दिया।
कुछ कुछ क्षेत्र छोड़ दिए आपने, बिंद को छोड़ दिया।
बिंद में भी उनका कोई होगा मुझे नाम नहीं मालूम है, लेकिन उन्होंने हर जगह अपने, देखिए वो अजय सिंह पे भरोसा नहीं करते, ये हमें भी मालूम है आपको, पर इस बार अजय सिंह का सम्मान भी कम नहीं किया उन्होंने, उनको उन्होंने पूरा सम्मान दिया है, आगे रखा है उनको। अब वो अंदर की राजनीति क्या है, लेकिन इतना तय है कि चुनाव के समीप आते आते उनके जो मतभेद थे वो थोड़े कम हो गए। जो पहले इतने थे कि वो मीटिंग तक में नहीं आते थे यहाँ पर, लेकिन डॉक्टर गोविंद सिंह जी और दिग्विजय सिंह जी ने बीच में पेचअप कराया है दोनों के बीच में, और लगभग इतना तय हो गया है कि ये विवाद अब सड़क पर दिखाई नहीं दे रहा है।
आखिर ये चुनाव जाएगा किस साइड, बीजेपी तरफ या कांग्रेस तरफ?
देखिए मैं किसी भी तरह की कोई भविष्यवाणी नहीं करूँगा, ये बात आप मान के चलें, लेकिन अभी जो मध्य प्रदेश के हालात हैं, आप ये मान के चलें कि पूरा चुनाव दिल्ली ने अपने हाथ में ले लिया है। आने वाले जो बीजेपी का, बीजेपी के में दिल्ली ने पूरी तरह अपने हाथ में ले लिया है।
बीजेपी का।
कांग्रेस के बड़े बड़े नेता यहाँ इनकम टैक्स और ईडी की कृपा पर निर्भर है। आप सोचिए क्या होने वाला है, कोई भी भविष्यवाणी नहीं कर सकता। कल किसके घर ईडी पहुंचेगी, किसका पैसा पकड़ा जाएगा, क्या होने वाला है, इसको ना मैं बोल सकता ना आप बोल सकता हूँ। केंद्रीय एजेंसियाँ यहाँ पर बिल्कुल गिद्ध नज़र लगाए बैठी हुई है। आपने देखा छत्तीसगढ़ में कल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री पे 508 करोड़ रुपए का आरोप लग गया है। राजस्थान में ईडी रोज मेहनत कर रही है। मध्य प्रदेश में इनकम टैक्स तीन चार दिन से लगातार मेहनत कर रही है। मध्य प्रदेश में एक बहुत बड़ा ग्रुप है भोपाल में, पीपुल्स ग्रुप, उसकी 230 करोड़ की प्रॉपर्टियाँ सीज कर दी गई हैं। तो ये चुनाव जिस ओर जा रहा है, आप इशारे में समझिए कि पब्लिक क्या सोचती है वो अलग बात है, लेकिन भारत सरकार किस तरह चुनाव लड़ रही है ये भी अलग बात है। तो अभी थोड़ा सा इसके लिए वेट करिए, लेकिन यदि बात करें कि यदि मान लो ये सब चीज़ें ना हो तो मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत आसान नहीं है, बहुत टाइट फाइट है इस वक्त, बहुत टाइट चुनाव है इस समय। ऊँट किस करवट बैठ जाए कुछ कह नहीं सकते।
कभी कभी मैं सोचा करता हूँ कि कोई भी सरकार स्थायी तो होती नहीं, बड़ी बड़ी सरकारें आई और गईं। जब कभी केंद्र की मोदी सरकार बदली गई और दूसरी सरकार आके इसी ढंग से ईडी और इनकम टैक्स का इस्तेमाल किया बीजेपी वालों के साथ, तब क्या स्थिति हो?
एक बात बताऊँ मैं आपको, भारतीय जनता पार्टी का ये जो खून में जैसे मिल जाता है ना, शुगर जैसे होता है, भारतीय जनता पार्टी संघ का संगठन इस समय भारत की ब्लड में मिल चुका है। आप सोचिए उनके पास इतने कार्यकर्ता हैं, संघ के लोग कहाँ कहाँ बैठे हैं आप पहचान भी नहीं पाओगे। तो <coughs> और मैंने कहा Congress कैडर नहीं है, Congress स्वार्थी लोगों का समूह है। आज आज आप सरकार बदल दीजिए, कुछ नहीं कर पाएंगे Congress, कुछ नहीं। उनके पास में इतना बड़ा नेटवर्क बना खड़ा कर लिया है उनने अब कि अब मुझे नहीं लगता। और दूसरा क्या है, मोदी के पीछे क्या बिगाड़ लोगे मोदी का, आप मोदी का क्या बिगाड़ लोगे, शाह जी का <laughs> नहीं तो क्या बिगाड़ लोगे।
बाकी बाकी भाजपा की बात।
देखिए, गुस्सा केवल दो लोगों के प्रति है, मोदी जी के प्रति, शाह जी के प्रति। क्या बिगाड़ लोगे आप? पहले भी एक बार आप जेल भेज के देख लिए हैं, वो गृह मंत्री बन के बैठे हुए हैं। और मैं ये मानता हूँ, चाहे Congress हो बीजेपी हो, Congress बीजेपी कर रही है तो गलत कर रही है, और Congress आके यदि इस भाव से काम करती है तो फिर इनमें उनमें अंतर क्या रह जाएगा। मेरा ये कहना है कि हम इन सब चीज़ों के बजाय जिसने अपराध किया है उसे सज़ा दें, या वो बीजेपी का हो या Congress का हो। यदि भ्रष्टाचार किया है तो उसको सज़ा मिलना चाहिए। मेरा ये कहना है, वो किसी भी दल का हो। अभी क्या हो रहा है कि बीजेपी का है तो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, Congress का यदि बीजेपी में नहीं आ रहे हो तो कार्रवाई होती है। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और आने वाली सरकार भी यदि उस उद्देश्य से काम करे, जिन इनकी कमियों को दूर करे, तो तो वो अच्छी मानी जाएगी, वरना इनमें उनमें अंतर क्या रह जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने समय दिया।
धन्यवाद रम्मू भाई, आपका स्वागत भोपाल में पुनः, और आप ऐसे आते रहिए, मैं आपका स्वागत करने के लिए तत्पर रहूँगा।